नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ सुनील चौहान। दर्शकों, श्रद्धा मर्डर केस देश में एक बहुत बड़ा केस बन चुका है। हर घर में इसका जिक्र हो रहा है। आरोपी ने श्रद्धा के 35 टुकड़े किए। किस प्रकार से मारा आप सब लोगों को पता है। जंगल में एक एक टुकड़े को फेंकता रहा। लिविंग रिलेशन में ये लोग रहते थे। दिल्ली के महरौली की घटना है। तो आज हम आपको बताएंगे इस केस से जुड़े हुए कुछ बातें, कानून की नज़र में इस प्रकार से केस को कैसे देखा जाता है। अगर लिविंग रिलेशन में दो पार्टनर रह रहे हैं, कोई अगर नापसंद किसी को करने लगा है तो प्रावधान क्या है, किस प्रकार से दूर रह सकते हैं। पेरेंट्स बच्चे को मनाने के बाद भी अगर आपका बच्चा नहीं मान रहा है और उनको शक है कि उनका पार्टनर कुछ कर सकता है, तो पेरेंट्स कहाँ शिकायत करा सकता है, शिकायत का प्रावधान क्या है। और जिस प्रकार से देखा जा रहा है कि NARCO TEST कराए जा रहे हैं, POLYGRAPH TEST कराया जा रहा है, डीएनए टेस्ट किए जा रहे हैं, कानून की नज़रों में किस प्रकार से देखा जाता है, क्या कोर्ट इन टेस्ट को मान्यता देता है। और भी बहुत महत्वपूर्ण बातें हम आपको बताएंगे, अगर इस प्रकार की घटना हो तो किस प्रकार से विक्टिम का परिवार लड़ सकता है। इन सारी बातों पर डिस्कशन करने के लिए हमारे साथ कड़कड़डूमा कोर्ट से एडवोकेट अर्शित गुप्ता हैं। स्वागत है सर आपका। एडवोकेट अर्शित गुप्ता आपको बताएंगे, समझाएंगे, लेकिन उससे पहले आप एक छोटी सी रिपोर्ट देखिए। श्रद्धा हत्याकांड को कानून की नजर में किस प्रकार देखा जाता है? अगर पता हो कि उनके बच्चे के साथ उसका पार्टनर गलत कर रहा है तो क्या करें? शिकायत कैसे दाखिल कराएं? लिविंग रिलेशनशिप में पार्टनर परेशान करे तो क्या करें? पीड़ित को क्या-क्या राहतें उपलब्ध हैं? FORENSIC EVIDENCE क्या है? इसकी आवश्यकता क्यों है? इसमें क्या शामिल है? डीएनए, नार्को और POLYGRAPH TEST क्या होता है? इस केस में श्रद्धा को कैसे सहायता मिलेगी? ये टेस्ट हर मामले में किए जाते हैं, कौन परमिशन देता है? क्या ये टेस्ट पूरी तरह विश्वसनीय है? इन टेस्ट में किस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं? आरोपी को कितने दिन तक पुलिस हिरासत में रखा जाता है? केस आगे कैसे चलेगा? क्या ये सबूत आरोपी को दोषी ठहराने के लिए पर्याप्त हैं? महरौली में हुए श्रद्धा हत्याकांड के बाद से पूरे देश में इसकी चर्चा जोरों पर है। हर किसी के लफ्ज पर इस जघन्य अपराध को लेकर तमाम सवाल उठ रहे हैं। आरोपी आफताब पूनावाला ने श्रद्धा के शरीर के 35 टुकड़े किए थे और फिर उनको जंगल में अलग-अलग ठिकाने से फेंका गया। कुछ पार्ट्स को घर में फ्रिज में रखा। लिविंग रिलेशनशिप में रहते थे दोनों। वहीं पांडव नगर में मां और बेटे ने मिलकर एक शख्स के 10 टुकड़े किए। ये दोनों घटनाएं दिल्ली पुलिस पर तमाम सवाल खड़े कर रही हैं।
साथ ही साथ पुलिस इन मामलों की जांच तो कर रही है और कानून भी अपना काम कर रहा है, जिससे आरोपियों को कड़ी सी कड़ी सजा मिल सके। कानून की नजरों में इस तरह की हुई घटनाओं को कैसे देखा जाता है, कौन सी धाराएं लगती हैं, क्या-क्या इनमें सजा का प्रावधान है, आइए जानते हैं हमारे इस स्पेशल शो में। प्रोग्रामिंग डेस्क से सुनील चौहान, CCN news, दिल्ली। तो जैसा आपने रिपोर्ट में देखा और जानने की कोशिश की, ये अपराध नहीं, जघन्य अपराध, हीनियस क्राइम, ऐसा अपराध जो कि कहीं ना कहीं देखा जाए हर गली मोहल्ले नुक्कड़ पर इसकी चर्चा हो रही है, क्योंकि जिस प्रकार से ये शव के टुकड़े किए गए, ये बहुत ही बड़ी चुनौती है पुलिस के लिए। और इसमें जो प्रावधान निकल कर आ रहा है, टीम है लगातार, अ, इन्वेस्टिगेशन कर रही है, ये बहुत ही एक हाई लेवल पर केस जा चुका है। और उसके बाद जो इसका मुजरिम है आफ्ताब पूनावाला, वो पुलिस को किस प्रकार से जवाब दे रहा है, ये भी सवाल बहुत बड़ा खड़ा होता है। तो आज इन सारी बातों पर जिक्र किया जाएगा। सर, हमने आपको आज इसलिए आमंत्रित किया, आफ्ताब केस तो है ही, इस प्रकार की घटनाएं अगर समाज में होती हैं और होती भी रहती हैं, लेकिन आफ्ताब केस में ऐसा हुआ कि 35 टुकड़े किए गए, जो कि मतलब कल्पनाओं से परे था। लिविंग रिलेशन में दोनों लोग रहते थे, पेरेंट्स के मना करने पर लड़की नहीं मानी और श्रद्धा के आफ्ताब ने 35 टुकड़े किए। कहते हैं कि हीट ऑफ the moment था, उसने अपने इन्वेस्टिगेशन में इस बात को कहा कि मैंने गुस्से में आकर ये सब कर दिया। इस प्रकार की घटना को कानून में किस प्रकार से देखा जाता है? आप एडवोकेट हैं, किस प्रकार से देखते हैं आप इस तरह की घटनाओं को?
देखिए, बहुत ही हीनियस ऑफेंस है ये। इसको हम घरेलू हिंसा के साथ ज़रूर एक बार अपने दर्शकों को समझाना चाहेंगे कि घरेलू हिंसा की वजह से ये चीज़ अब कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई है। आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा ये बताऊंगा कि घरेलू हिंसा होती क्या है। घरेलू हिंसा किसी भी प्रकार का, जब किसी महिला को उसी घर में रहते, उन्हीं चार दीवारी में रहते हुए अगर उनको किसी प्रकार से मारा जाता है या फिर उनको मेंटली टॉर्चर किया जाता है या फिर उनको आर्थिक मदद नहीं मिलती फैमिली में, या किसी डॉरी से रिगार्डिंग, दहेज से, जैसे मैंने डॉरी के बोला, दहेज से रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी परेशान कर रहा है तो ये सब एक हिंसा मानी जाती है। और अगर इसी हिंसा को हम अगर स्टार्टिंग में ही रोकेंगे नहीं तो वो कहाँ से कहाँ तक पहुँच सकती है, वो हमने श्रद्धा के केस में देख लिया है।
लेकिन श्रद्धा का केस थोड़ा इससे हलकर अलग, हटकर अलग था। श्रद्धा का ये था कि आफ्ताब और श्रद्धा परिवार की बिना रजामंदी के श्रद्धा आफ्ताब के साथ दिल्ली चली आई और मेहरौली में किराए के मकान में रहने लगी।
और पिता के मना माना मना करने पर भी श्रद्धा नहीं मानी और आफ्ताब के साथ लिविंग रिलेशन में रहती थी। हालांकि इस प्रकार से देखा गया जब इन्वेस्टिगेशन हुआ तो पड़ोस के लोग कह रहे थे, बताते थे कि हम लोग हस्बैंड वाइफ हैं, हमने 2021 में शादी की है। ये और बातें निकल कर आती हैं। लेकिन इसमें एक सवाल निकल कर आता है कि चाहे बेटा हो या बेटी, घर वाले मना करते हैं कि आप इसके साथ लिविंग रिलेशन में मत रहिए, आपके लिए आगे चल के परेशानी हो सकती है, आपकी जान के लिए जोखिम में है। और लड़का या लड़की उस बात को नहीं मानते। हम एक पक्ष को नहीं ले रहे हैं, चाहे इसमें श्रद्धा के साथ ऐसा हुआ, हम दोनों पक्षों को ले रहे हैं, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। और पेरेंट्स को पता है कि हमारे बच्चे के साथ ऐसी अनहोनी हो सकती है और बच्चा को समझाने के बाद वो मान नहीं रहा, तो पेरेंट्स इस सिचुएशन में कहाँ शिकायत कर सकता है जिससे इस प्रकार की अनहोनी होने से मतलब बच सकें या अनहोनी हो जाती है तो उचित न्याय मिले।
देखिए, इसके बहुत सी चीज़ें इसमें आएंगी। जैसी कई लोगों को लगता है कि जिसके साथ ये हिंसा हो रही है सिर्फ वही कंप्लेंट कर सकता है, नहीं, इसमें उसके माता-पिता, उसके भाई-बहन या उसका कोई भी अन्य परिवार वाला जो जिसको लगता है कि उसके साथ हिंसा हो रही है, वो कंप्लेंट अपनी दाखिल कर सकता है। इसके बहुत से प्रावधान हैं, जैसे हर डिस्ट्रिक्ट में एक प्रोटेक्शन ऑफिसर होता है, आप उसके पास जा सकते हैं, अपने रिटर्न में कंप्लेंट कर सकते हैं। वहाँ पर एक फॉर्म होता है जिसमें सारी चीज़ें आपकी बारीकी से लिखी जाती हैं और फिर वो प्रोटेक्शन ऑफिसर आपके यहाँ इंस्पेक्ट भी कर सकता है, आपके बारे में जान सकता है। दूसरी चीज़ है, आप अपने किसी लॉयर के थ्रू कोर्ट में भी याचिका दायर कर सकते हैं कि मेरे साथ ऐसे ऐसे हुआ, तो कोर्ट आपको अलग-अलग रिलीफ्स जो भी लॉ के प्रधान में होंगे वो आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। इसके अलावा बहुत सी एन जी ओज़ हैं हर डिस्ट्रिक्ट में जो आपके लिए ही हेल्प कर रही हैं, जिनके साथ घरेलू हिंसा हो रही है तो उनके हेल्प के लिए बनाई गई हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो बहुत सारी गवर्नमेंट ने, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो, बहुत सारी कमीशंस हैं, हेल्पलाइन नंबर्स हैं जहां पर आप डायरेक्ट अप्रोच कर सकते हैं, ऑनलाइन कंप्लेंट्स डाल सकते हैं। अगर आप ये सब करेंगे तो शायद आपके साथ आगे ऐसी कोई वारदात ना हो।
बिल्कुल, आपने बताया कि बहुत सारे प्रावधान हैं, आप एनजीओ से हेल्प ले सकते हैं, आप कॉल कर सकते हैं, आप पुलिस में कंप्लेंट कर सकते हैं, आप लीगल किसी से हेल्प ले सकते हैं अगर इस प्रकार की घटनाएं हो रही हैं। श्रद्धा का केस सर ऐसा हुआ कि केस थोड़ा बढ़कर आ गया क्योंकि उसने 35 टुकड़े किए, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं लिविंग रिलेशन में रहते हैं और कुछ समय बीत जाने के बाद उनको लगता है कि पेरेंट्स के मना करने के बाद हम लिविंग में रह रहे हैं और अब मेरे साथ गलत हो सकता है या मैंने गलत डिसीजन ले लिया। आप ऐसे लोगों से क्या कहना चाहते हैं कि अगर आप लिविंग रिलेशन में रह रहे हैं, क्योंकि उसकी कानून मान्यता है हमारे देश में, सुप्रीम कोर्ट ने उसको वैलिड कर रखा है, तो अगर लिविंग में रहने के बाद भी कोई डिस्प्यूट्स हो रहे हैं, आप अलग होना चाहते हैं, कुछ ज़्यादा मनमुटाव हो रहे हैं, आपके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो किस प्रकार से दूर हो सकते हैं?
देखिए, इसके बहुत से तरीके हैं अगर इन चीज़ों को दूर करना है। सबसे पहले एक तो आपको अपनी सेफ्टी के लिए सबसे पहले कंप्लेंट दर्ज करें और उसको जितना हो सके प्रोसीड करें कि जिससे कि जिस बंदे ने आप, जिस व्यक्ति ने आपके ऊपर ये वॉयलेंस किया है वो आगे और वॉयलेंस ना कर सके, या फिर आप किसी मीडिएशन के थ्रू, बहुत सारे प्रोसीजर हैं, मीडिएशन के थ्रू आप ये चीज़ें सॉर्ट आउट कर सकते हैं। और अलग होने के अलग प्रावधान है, तो आप अलग रह के भी आप उनसे मेंटेनेंस, रेजिडेंस ये चीज़ें ले सकते हैं अगर आप एक साथ लिव इन रिलेशनशिप में चाहे काफ़ी टाइम से हो चाहे कम टाइम से हो। मैं एक चीज़ और दर्शकों को बताना चाहता हूँ, जैसी बहुत टाइम से हम देख रहा हूँ मैं, रिपोर्ट्स भी आ रही हैं कि भारत में 55 से 70% महिलाएँ जो ऐसी हैं जो इस चीज़ का शिकार हो रही हैं, लेकिन सिर्फ 10 से 15% हैं जो अपनी शिकायत या तो दर्ज करती हैं या फिर दर्ज करती हैं तो वापस ले लेती हैं। तो आपके लिए, मेरे लिए तो यही संदेश है कि आप अगर कहीं चीज़ पे आगे बढ़ रहे हैं तो उसको कम से कम इतना तक पहुंचा दें कि आगे आपके साथ और हिंसा ना हो या और किसी और के साथ ना हो, वो आपसे मैसेज ले सके।
बिल्कुल, मतलब आपने बताया कि आप लिविंग रिलेशन में रह रहे हो, चाहे आप थोड़े टाइम के लिए रह रहे हो और चाहे आप लंबे अरसे से रह रहे हो और आपको परेशान किया जा रहा है, तो आप इसकी कंप्लेंट कर सकते हैं, आपको मेंटेनेंस मिलेगा और आपको और भी हेल्प उसके द्वारा मिल जाएगी। लेकिन सर, मैं आपसे जानना हूँ, लिविंग में रहने के लिए कोई लीगल डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। दो लोग लिविंग रिलेशन में रह रहे हैं और बाद में जाकर कह देते हैं कि मैं इनके साथ लिविंग में नहीं था एक साल या दो साल रहने के बाद, और ऐसे में जो कंप्लेंट कराते हैं उसके बाद कहते हैं कि क्या प्रूफ माना जाए कि आप लिविंग रिलेशन में थे, तो ऐसी कंडीशन में क्या कर सकते हैं?
ऐसी कंडीशंस में ये होता है, जनरली अगर आप देखेंगे तो आ, आपके पास अगर आप किसी भी व्यक्ति के साथ काफ़ी टाइम से रह रहे हैं तो कोई ना कोई आपके पास प्रूफ्स होते हैं, चाहे आधार कार्ड हो जाए या फिर आपका कई बार पासपोर्ट्स होते हैं जहाँ पर आपका नाम लिखा होता है दोनों का एक साथ, तो ये प्राइमरी एविडेंसेस भी बहुत होते हैं। और एक और चीज़, अब तो कोर्ट्स की बहुत सी डायरेक्शंस आ गई हैं जहाँ पर अगर आपके आसपास वालों को लगता है कि आप एक साथ एक मैट्रिमोनियल रिलेशन में रह रहे हैं तो वो भी कंसीडर करके कोर्ट आपको बाकी जैसी नॉर्मल एक वेडेड वाइफ के पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और जो उनको लाइबिलिटीज़ हैं वो सारी की सारी आपके पास भी राइट्स मिलते हैं।
बिल्कुल, जैसे एक पति पत्नी के राइट्स होते हैं वही राइट्स लिविंग में रहने वालों को कोर्ट के द्वारा मिलते हैं। सर, पीड़ित को क्या-क्या राहतें उपलब्ध होती हैं?
जैसे मैं आपको अभी बताया कि डोमेस्टिक वायलेंस का एक एक्ट आया था 2005 में जो गवर्नमेंट ने पास किया था, इसमें बहुत से प्रावधान थे जो सिर्फ वुमेन के लिए ही थे। जैसे आप उसमें प्रोटेक्शन ऑर्डर क्लेम कर सकते हैं, मेंटेनेंस, कंपनसेशन, जो भी आपके साथ उन्होंने अगर दुर्व्यवहार किया तो उसके आपको मेंटेनेंस मिलेगी। इनफैक्ट आपको सेपरेट रेजिडेंस का भी ऑर्डर है। अगर कोर्ट आपको सेपरेट रेजिडेंस का ऑर्डर देती है तो उसमें वो डायरेक्शन दे सकती है जिसने भी आपको परेशान किया है कि वो आपके आसपास के एरिया में भी ना आए या फिर आपको अलग रहने की जगह दे, जहाँ पर आप काम कर रहे हैं वो भी आपको वहाँ पर डिस्टर्ब ना करे। इसके अलावा अगर आपका मान लीजिए कोई आगे इशू है, बच्चा है, तो वो भी कोर्ट आपको उसकी कस्टडी भी दिलवा सकती है।
बिल्कुल, हम इसमें दोनों पक्षों को ले लेते हैं क्योंकि कई बार ये देखा जाता है कि इसमें लड़की मतलब पीड़ित होती है, बहुत बार ऐसा देखा जाता है लड़के भी पीड़ित होते हैं। तो हम किसी एक नहीं, दोनों साइड्स को लेकर चलते हैं कि अगर लड़का पीड़ित हो तो वो भी कंप्लेंट करा सकता है और लड़की पीड़ित है तो उसको भी कंप्लेंट दर्शकों करा सकते हैं। दर्शकों, अगर आपको इस विषय से संबंधित कुछ जानकारी लेनी है, अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और आप हमको ईमेल भी कर सकते हैं। आने वाले अगले सेगमेंट में आपकी इस परेशानी को हम ज़रूर ज़रूर उठाएँगे और आपको एक सही डायरेक्शन बताएँगे किस प्रकार से आपको सलाह मिल सकती है। सर, FORENSIC EVIDENCE आखिर है क्या, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी और कैसे काम करता है?
देखिए, बहुत से ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पर हमें चश्मदीद गवाह, आई विटनेस नहीं मिल पाता, तो वहाँ पर हमें फॉरेंसिक साइंस या फिर सर्कमस्टांशियल एविडेंस के बेसिस पे ही केस को आगे बढ़ाना होता है। जैसे कि हम श्रद्धा का मर्डर केस ले लें, ये आज से छः महीने पहले मई की घटना है, उसके कोई भी आई विटनेस नहीं है, कोई कुछ नहीं है। तो इनके बेस इस इन केसेस में हमें फॉरेंसिक की बहुत ज़रूरी होता है मदद लें, जैसे डीएनए हो गया। अब फॉरेंसिक में पहले यह है इंपॉर्टेंट कि इसमें आता क्या क्या है, डीएनए हो गया, फिंगरप्रिंट हो गया, NARCO TEST हो गया, पॉलीग्राफ टेस्ट हो गया, इन सब चीज़ों को क्लब करके जब चीज़ें आगे बढ़ानी होती हैं, उसके बेस पे एविडेंस कलेक्ट करने होते हैं, तो ये इन केसेस में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप उसके बेस पे आगे अक्यूज को कन्विक्शन के लिए प्रोसीड करें।
बिल्कुल, आपने कहा कि मतलब ये टेस्ट होते हैं फॉरेंसिक, जिस प्रकार से आपने कहा डीएनए टेस्ट हुआ, फिंगरप्रिंटिंग हुआ, नार्को एनालिसिस हुआ, आपने कहा पॉलीग्राफ, लाई डिटेक्टर, ये बहुत सारे टेस्ट होते हैं। इन टेस्ट को कराने के लिए कोर्ट से परमिशन लेनी पड़ती है। और इसी में एक दूसरा सवाल है, इन टेस्ट में अगर एनालिसिस प्रॉपर नहीं निकल के आती है या निकल कर आती है तो कोर्ट की नज़रों में निकली हुई एनालिसिस क्या वैलिड होती है?
जी बिल्कुल, इसमें मैं सबसे पहले बता देना चाहता हूँ कि ये हर केस में अलाउ नहीं होता। इसमें कोर्ट से आपको स्पेसिफिक परमिशन ली जानी पड़ती है, तभी आपको ये सारे टेस्ट करने की पावर होती है। अब इसमें कुछ टेस्ट ऐसे हैं जो कोर्ट के पास पावर है, जो वैसे ही ग्रांट कर सकते हैं, जैसे डीएनए हो गया, फिंगरप्रिंट हो गया। लेकिन अगर स्पेशल केसेस हैं, नार्को एनालिसिस या पॉलीग्राफ टेस्ट के, लाई डिटेक्टर टेस्ट के, इसके लिए आपको कोर्ट से परमिशन चाहिए और कोर्ट भी इन केसेस में तभी परमिशन दे सकती है अगर अक्यूज अपनी रिटर्न में कंसेंट दे कि मैं इस चीज़ के लिए रेडी हूँ। अगर वो नहीं रेडी होता तो कोर्ट ये पावर कोर्ट के पास नहीं है या कोर्ट ये ग्रांट नहीं कर सकती कि वो ऐसे टेस्ट के लिए उनको वैधता दे। सेकंड, जो आपका सेकंड क्वेश्चन था उसके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि इसमें वैल्यू पूरी होती है, लेकिन डिपेंड ये करता है कि आपको उसके बेसिस पे कोई मटेरियल मिल जाए। अगर आपको कोई मटेरियल नहीं मिलता तो इन टेस्ट की वैल्यू नहीं होती। जैसे डिस्क्लोजर स्टेटमेंट होती है जो कोर्ट में या फिर पुलिस को दी जाती है, पुलिस को दी जाती है, तो डिस्क्लोजर स्टेटमेंट में कोई भी अगर एक्यूज अपने बारे में कुछ बता रहा है, मैंने ऐसे क्राइम किया, ये किया, तो वो चीज़ वैलिड नहीं होती जब तक कि उसके बेसिस पे कोई सबूत ना निकल के आ जाए। जब सबूत आ जाता है तो उस सबूत की वैल्यू होती है।
बिल्कुल, आपने कहा कि मतलब सबसे पहले अगर पॉलीग्राफ और लाई डिटेक्टर टेस्ट के लिए, नार्को एनालिसिस के लिए कोर्ट से परमिशन लेनी पड़ती है। जैसे आफ्ताब का जो मामला था वो साकेत कोर्ट में चल रहा है और साकेत कोर्ट ने परमिशन देने के बाद ही उसका पॉलीग्राफ टेस्ट हुआ और एनालिसिस निकल कर आई। जिस ज़िला में हो उस ज़िला की अदालत परमिशन देती है कि इसका नार्को एनालिसिस हो या लाई डिटेक्टर हो या पॉलीग्राफ टेस्ट हो। और आपने कहा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग ये कोर्ट खुद कंडक्ट करा सकता है, इसमें कोई परमिशन नहीं होती। दूसरी बात सर, आपने इसमें ये कही कि कोर्ट एनालिसिस करता है लेकिन पूरी मान्यता वैध नहीं होते हैं उन टेस्ट में दिए हुए बयान को, क्योंकि कई बार ये देखा जाता है कि आरोपी उन टेस्ट में भी बयानों को ऐसे देता है कि वो ठीक से नहीं निकल पाते हैं। तो बहुत सी ऐसी स्टडी निकल कर आई है कि आरोपी ने वो भी टेस्ट को फेल कर दिया, इतना शातिर दिमाग के होते हैं। सर, ये बातें आपने बता दी। अगला सवाल मैं आपसे और करना चाहता हूँ, आरोपी को किस किस प्रकार की राहत दी जाती है?
आरोपियों को बहुत सी चीज़ों की राहत होती है। अगर उनके पास सबसे पहले ये टेस्ट कंडक्ट करने से पहले ये अथॉरिटी होती है कि वो अपना टेस्ट करवाना, नार्को एनालिसिस या polygraph test, lie detector test करवाना चाहते हैं या नहीं चाहते। और इन सब चीज़ों में उनको एक और है कि अगर वो चाहते हैं तो अपने वो लीगल काउंसिल जो उनके लिए पेश हो रहे हैं कोर्ट में, उनको भी अपने साथ इन टेस्ट के दौरान रख सकते हैं, या फिर उनको कोई भी फैसिलिटीज़ है, मान लीजिए उनके पास कोई लॉयर नहीं है केस में लड़ने के लिए, तो गवर्नमेंट उनको फ्री लीगल एड भी प्रोवाइड करती है। जैसे कि हमने श्रद्धा के केस में देखा तो जो आफ्ताब पूनावाला है उसको गवर्नमेंट की तरफ से लीगल एड सर्विसेज की तरफ से उनको एक एडवोकेट प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा बहुत से अलग से राइट्स हैं अरेस्टेड पर्सन के पास कि वो अपना कोर्ट में पूरा प्रोसीड ढंग से कर सके।
बिल्कुल, इसमें सर एक सवाल और निकल कर आता है, पुलिस कस्टडी में आरोपी है और देखा गया आफ्ताब वाले केस में कस्टडी को बढ़ाया गया, पाँच दिन की फिर बढ़ा दी गई, क्योंकि जो कस्टडी का टाइम था उसके अंदर पुलिस कोई सबूत नहीं ले पा रही थी। बार बार अगर कस्टडी के अंदर कोई प्रूफ नहीं निकल पा रहे हैं तो क्या आरोपी बरी हो जाता है?
और नहीं, ऐसा हर केस में नहीं होता कि बरी हो जाता है। इसके लिए जो भी पुलिस के पास इन्वेस्टिगेशन के थ्रू कोई एविडेंस निकल के आया, मान लीजिए एक एक्यूज ने कोई स्टेटमेंट दी है कि मैं एग्जांपल इस केस का लेके चलते हैं कि मैं, मैंने ये बॉडी पार्ट यहाँ पर रखा था, या फिर जिसके थ्रू मैंने ये पीसेस काटे, वेपन जो था वो मैंने इधर छुपाया, उसके बेसिस पे डिस्क्लोजर स्टेटमेंट के बेसिस पे अगर कोई सबूत निकल के आता है तो वो उसके बेसिस पे भी कोर्ट के पास पूरी पावर है, वो कन्विक्शन कर सकती है। इनको सर्कमस्टांशियल एविडेंस और FORENSIC EVIDENCE के माध्यम से कोर्ट के पास पावर है कि ज़रूरी नहीं है कि कस्टडी में रह के भी या अगर सबूत नहीं मिल रहा तो कोर्ट पावर है कि कोर्ट दे सकती है।
सर, लाई डिटेक्टर और पॉलीग्राफ टेस्ट में, नार्को एनालिसिस में किस प्रकार से टीम सवाल पूछती है और कौन-कौन वहां पर मौजूद होता है?
लाई डिटेक्टर टेस्ट या फिर पॉलीग्राफ टेस्ट ले लें, इसमें बड़े सॉफ्ट तरीके से सबसे पहले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि जैसे ही हम इस केस में पूछेंगे कि आपका बचपन कैसे बीता, आपकी फैमिली में कौन-कौन है, आप कब दिल्ली शिफ्ट हुए, आप कब से श्रद्धा को जानते हैं, आजकल आप उसके टच में हैं, अब क्या हुआ उनके साथ, इस टाइप से आते हैं। आप डायरेक्ट इसमें एलिगेशन या फिर आप डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं पुट करते हैं जनरली कि आपने क्यों मारा, कहाँ गई बॉडी, कहाँ पर है। आपको धीरे धीरे क्वेश्चंस ना बड़े सॉफ्टली जाना है, जिससे कि उनके आप इस पे मेडिसिन के थ्रू आप एक्यूज को कंट्रोल करते हैं। तो अगर आप डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछेंगे तो हो सकता है उनकी हेल्थ को भी इफेक्ट पड़े। तो यहाँ पर चेकिंग के लिए गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ट्रेंड डॉक्टर्स होते हैं, लॉयर्स होते हैं, जो सब वहाँ पर जो एक्यूज के लॉयर्स होते हैं वो भी प्रेजेंट होते हैं। तो इन सब के दायरे में रह के ये कंडक्ट टेस्ट होते हैं। और नार्को एनालिसिस में जैसे आप देखते हैं, नार्को एनालिसिस में उनको कोई ना कोई मेडिसिन या ड्रग्स से देकर उनके कॉन्शियस लेवल को एक्यूज के कम किया जाता है, जिससे कि वो सच और झूठ में डिफरेंस ना बता सकें और जो भी हम पूछ रहे हैं उसके सीधे आंसर्स आ पाएँ।
सोडियम पेंटाथॉल उनको देते हैं जिससे मतलब सच और झूठ को एनालिसिस ना कर पाएँ। और आपने कहा कई बार देखा जाता है कि एक्यूज्ड ब्लफ भी कर जाता है, तो ये बहुत ज़्यादा परेशानी बन जाती है। कितने दिन की स्टडी में मतलब एक्यूज्ड को पुलिस रख सकती है?
पुलिस मैक्सिमम उनको 15 डेज कस्टडी में रख सकती है as per section 167 of CrPC act. उसके बाद अगर पुलिस को और कस्टडी चाहिए तो वो उनको ग्रांट नहीं होती, फिर वो सिर्फ जुडिशियल कस्टडी में रहते हैं। जुडिशियल मतलब कोर्ट की कस्टडी में। उनके पास 15 दिन का टाइम होता है जिसमें अगर वो कोई टेस्ट कंडक्ट करना चाहते हैं तो वो टेस्ट भी कंडक्ट कर सकते हैं, या फिर उनको रिमांड में रख के कोई क्वेश्चन इंटेरोगेशन जो भी करना चाहते हैं उसके लिए उनके पास फर्स्ट 15 डेज का टाइम होता है from the date of arrest of accused.
बिल्कुल 15 डेज़ का टाइम होता है। और सर, जिस तरह से देखा जा रहा है कि श्रद्धा मर्डर केस में आफ्ताब को तिहाड़ जेल भेज दिया गया है और मतलब जो रिपोर्ट्स निकल कर आई हैं, तो क्या इन्हीं आधार पर आगे की जो मतलब सज़ा बनेगी, आगे की सुनवाई होगी, क्या ये सारे मतलब परिणाम सफिशेंट होते हैं आगे केस को चलाने के लिए?
सर बिल्कुल, अगर कोर्ट पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन के दौरान, अगर पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन के दौरान सारे एविडेंसेस कलेक्ट कर लेती है और चेन ऑफ इवेंट्स बना लेती है, मोटिव निकाल लेती है, तो ये सब एविडेंसेस काफ़ी होते हैं एक एक्यूज्ड को कल्प्रिट साबित करने के लिए। इसके अलावा अगर चार्जशीट फाइल करने के बाद भी अगर पुलिस को लगता है कि हमें फर्दर इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है या फिर हमें और भी इन्वेस्टिगेशन से कोई नए सबूत आए, तो वो पुलिस के पास पावर है कि वो अपनी सप्लीमेंट्री चार्जशीट फाइल करके और केस में जान डाल सकते हैं जहाँ पर उनको अपने केस में कमी लगती है।
बहुत बहुत शुक्रिया एडवोकेट अर्जित गुप्ता जी, आप हमारे इस मंच पर आए और आपने महत्वपूर्ण समय दिया, दर्शकों को एक बताया किस प्रकार से, ये तो आफ्ताब का केस था, लेकिन आपने बताया अगर किसी के साथ ऐसी घटना होती है तो किस प्रकार से कानून आपकी मदद करता है और कानून में क्या-क्या प्रावधान है, कहाँ कंप्लेंट करा सकते हैं और कैसे आरोपी को सज़ा मिल सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखा आपने, एडवोकेट अर्शित गुप्ता ने आपको बताया, समझाया कि अगर ऐसी कोई घटना होती है तो किस प्रकार से कानून की नज़रों में देखी जाती है, क्या प्रावधान है, पुलिस किस प्रकार से कार्रवाई करती है, कोर्ट क्या करती है, क्या कोर्ट इन सारे टेस्टों को वैलिड मानती है या नहीं, आरोपी कितने दिन तक पुलिस कस्टडी में रह सकता है, ये सारी बातें आज इस प्रोग्राम के माध्यम से आप लोगों को जानने के लिए मिली होंगी। अगर आपको इस विषय से संबंधित कोई जानकारी लेनी है, आपको जानना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, आप ईमेल भी कर सकते हैं और आने वाले अगले सेगमेंट में आपको इस परेशानी को हम ज़रूर ज़रूर बताएंगे। और फिलहाल हमारे इस खास प्रोग्राम में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए सीसीएन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।